ओम सिरी गनी शायनम दोस्तो एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच जनवरी सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगोसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंह रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है, जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं, आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा, तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के द्रश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको काम्या भी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ साथ कोई प्रत्यासित आये या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आये का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी करती विदी में जो आपके उदेश से का इस पस्ट अर्थ दें उन वि प्रिष्ट को प्रबाबित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पह करने दें अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारचमता से दूसरों को आज आप प्रबाबित करेंगे कारचेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगटि परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें, किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें, अनावशक परिसानिया उत्पन हो सकती हैं, साथि साथ परिवारिक इस्तितियां तनावपूर्ण हो सकती हैं, जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है, इसलिए घर परिवार मे आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता-पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई बेहन, माता पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंदरित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर र अधिकतर रहेगी नकारातमक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तों आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना आरतमक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन क कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैविशाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना प पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैरी से संबंदित कोई अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमांदनी में सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिये श्वैम पर ही निर्बन होना होगा ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी ल सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समझें उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवश्चक है जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहूनी को रुका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद साथ कन्याओं को धर जा दोस्तो ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में परेशानियों चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगी और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें मा लक्षमी का असिरवास्ते बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तों मा लक्षमी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै मा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद